नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam king पर बहुत बहुत स्वागत है। डियर स्टूडेंट्स, मैं आपके लिए लेकर आई हूँ जीके के टॉप फिफ्टी क्वेश्चन जो बार बार आपसे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जहां पर भी आपसे जीके के क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको जो क्वेश्चन करवाएंगे वो आपकी हेल्प करेंगे आपके एग्जाम को क्लियर करने में, आपको आपके लक्ष्य तक पहुंचाने में। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें हैं, हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर से जरूर प्रेस कर लीजिएगा। डियर स्टूडेंट्स, प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको पाँच सेकंड का समय दिया जाएगा, उसके बाद आपको क्वेश्चन का आंसर बता दिया जाएगा। डियर स्टूडेंट्स, सभी से रिक्वेस्ट है प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा ताकि आपके जो भी डाउट है वो साथ साथ क्लियर होते चले। तो चलिए देखिए, आज का आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कुल कितनी भाषाओं का उल्लेख है? भारतीय संविधान में की आठवीं अनुसूची में कुल कितनी भाषाओं का, कितनी लैंग्वेज का उल्लेख है? डियर स्टूडेंट्स, राइट आंसर होगा ऑप्शन डी 22, यानी 22, ऑप्शन डी रहेगा आपका राइट आंसर। सेकंड आपका, रबड़ को कड़ा करने के लिए इसमें क्या मिलाया जाता है? तो याद रखिएगा, रबड़ को कड़ा करने के लिए डियर स्टूडेंट्स इसमें गंधक को मिलाया जाता है। ए रहेगा आपका राइट आंसर। थर्ड देखिएगा, आराम हराम है यह किसका नारा है? आराम हराम है यह डियर स्टूडेंट्स किसका नारा है? ऑप्शन बी जवाहरलाल नेहरू रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है, केपी नहर किन दो राज्यों को जोड़ती है? तो याद रखिएगा, जो केपी नहर है वो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु को जोड़ती है। सी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, फलों में मीठा स्वाद किसके कारण होता है? फलों में मीठा स्वाद किसके कारण होता है? ऑप्शन ए फ्रक्टोज होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, हिंदी भाषा के बाद भारत में सर्वाधिक बोले जाने वाली दूसरी भाषा कौन सी है? तो याद रखिएगा डियर स्टूडेंट्स, हिंदी भाषा के बाद भारत में जो सर्वाधिक बोली जाने वाली जो दूसरी भाषा है वो है बांग्ला भाषा। सी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, इंदिरा गांधी हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? इंदिरा गांधी हवाई अड्डा न्यू दिल्ली में स्थित है, नई दिल्ली में स्थित है। बी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, तार खींचने योग्य सबसे तन्य धातु कौन सी है? तार खींचने योग्य सबसे तन्य धातु डियर कौन सी है? सोना है, गोल्ड है। डी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, सबसे भारी ग्रह कौन सा है?
सबसे भारी ग्रह डियर कौन सा है? ऑप्शन बी बृहस्पति है। बी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने किया था? <clears throat> दिल्ली के लाल किले का निर्माण डियर किसने किया था? शाहजहां ने किया था। बी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है हड़प्पा कहाँ पर स्थित है? हड़प्पा डियर कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन सी पाकिस्तान में स्थित है। डियर सी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका भारत में मुसलमानों के उच्च शिक्षा के सबसे बड़ा समर्थक कौन थे? Option A sir Syed Ahmad Khan. A रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए थर्टीन देखिएगा, किसी तत्व के गुणों को प्रदर्शित कौन करता है? तो याद रखिएगा किसी तत्व के गुणों को डियर परमाणु क्रमांक प्रदर्शित करता है। ए होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है भारत भारतीयों के लिए यह नारा किसने दिया था? ऑप्शन बी आर्य समाज ने दिया था। बी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है गोबर गैस के मुख्य घटक क्या है? गोबर गैस के मुख्य घटक मीथेन है। ए होगा आपका राइट आंसर। सिक्सटीन आपका भारत के राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया गया था? ऑप्शन सी 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। सी रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए सेवनटीन है आपका देवी अहिल्याबाई होलकर हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन सी इंदौर में स्थित है। डियर सी रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए एटीन देखिएगा, राफेल नडाल का संबंध किस देश से है, कौन सी कंट्री से है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए स्पेन। ए रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका नाइनटीन देखिएगा, टाइगर वुड्स का संबंध किस खेल से है? टाइगर वुड्स का संबंध डियर किस खेल से है? ऑप्शन बी गोल्फ से है। डियर बी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका परमाणु शोध एवं रेडियोथेरेपी में किसका प्रयोग किया जाता है? Option C radon. Option C होगा आपका राइट आंसर। चलिए ट्वेंटी वन है आपका विनय पिटक का संबंध किस धर्म से है? विनय पिटक का संबंध डियर किस धर्म से है? ऑप्शन सी बौद्ध धर्म होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका अन्ना अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहां पर स्थित है डियर राइट आंसर होगा ऑप्शन बी ऑप्शन बी चेन्नई रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए ट्वेंटी थ्री देखिएगा, राष्ट्रीय ध्वज में कितने स्पोक्स हैं? कितने हैं? ऑप्शन सी ट्वेंटी फोर है, चौबीस है। डियर स्टूडेंट्स राष्ट्रीय ध्वज में ट्वेंटी फोर चौबीस स्पोक्स हैं। ऑप्शन सी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका ट्वेंटी फोर, सुल्तानपुर अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन बी हरियाणा में स्थित है डियर स्टूडेंट्स, बी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका आर्सेनिक के प्रदूषण से कौन सा रोग होता है? तो ऑप्शन ए ब्लैकफुट ए रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए ट्वेंटी सिक्स देखिएगा, सुवा किसकी राजधानी है? सुवा है डियर स्टूडेंट्स वो किसकी राजधानी है? ऑप्शन सी फिजी, सी रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए ट्वेंटी सेवन देखिएगा, लिटमस किससे प्राप्त होता है? जो लिटमस है वो किससे प्राप्त होता है? ऑप्शन ए लाइकेन होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, अखरोट में कौन सा अम्ल पाया जाता है? टैनिक अम्ल पाया जाता है अखरोट में, ए होगा आपका राइट आंसर। ट्वेंटी नाइन है आपका, सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है डियर सबसे चमकीला ग्रह ऑप्शन सी शुक्र है डियर सी रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए थर्टी आपका, ल्यूमेन किसका मात्रक है? ऑप्शन ए ज्योति फ्लक्स का है, ए रहेगा आपका राइट आंसर। थर्टी वन आपका, मार्गरेट नोबेल के नाम से किसे जाना जाता है? तो किसे जाना जाता है? ऑप्शन डी सिस्टर निवेदिता को जाना जाता है, डी रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए थर्टी टू है आपका, गेरी कास्परोव किस देश के शतरंज खिलाड़ी है डियर स्टूडेंट्स? राइट आंसर होगा ऑप्शन बी रूस रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए थर्टी थ्री आपका, भारत के किस क्रिकेट खिलाड़ी ने टेस्ट क्रिकेट में प्रथम शतक लगाया? राइट आंसर होगा option D Lala Amarnath, D होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट आपका थर्टी फोर, बिस्मिल्लाह खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो याद रखिएगा डियर स्टूडेंट्स, बिस्मिल्लाह खां का जो संबंध है वो है डियर स्टूडेंट्स ऑप्शन सी शहनाई से, सी रहेगा आपका राइट आंसर। थर्टी फाइव आपका, भारत का मानक समय किस देशांतर पर स्थित है? ऑप्शन डी बयासी से एक बटा दो डिग्री, डी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, जिनेदिन जिदान किस देश के फुटबॉल खिलाड़ी है डियर स्टूडेंट्स? ऑप्शन डी फ्रांस की है। किसके है? जिनेदिन जिदान फ्रांस देश के डियर स्टूडेंट्स फुटबॉल के खिलाड़ी हैं। डी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट आपका थर्टी सेवन, सरदार वल्लभ भाई पटेल हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? सरदार वल्लभ भाई पटेल हवाई अड्डा डियर स्टूडेंट्स कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन डी अहमदाबाद रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, सिंध प्रांत को अंग्रेजों ने किस वर्ष अपने साम्राज्य में मिलाया था? ऑप्शन बी अठारह सौ तरतालीस, बी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, भारत का प्रथम परमाणु परीक्षण कहाँ किया गया? भारत का प्रथम पहला परमाणु परीक्षण डियर कहाँ पर किया गया था? ऑप्शन सी पोखरण होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट आपका, लाल बहादुर शास्त्री हवाई अड्डा कहाँ पर है? लाल बहादुर शास्त्री हवाई अड्डा डियर कहाँ पर है? ऑप्शन बी वाराणसी में है। लाल बहादुर शास्त्री हवाई अड्डा वाराणसी में है डियर बी होगा आपका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट है आपका, दाबोलिम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है डियर स्टूडेंट्स? ऑप्शन बी गोवा होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका 42, राजाशाही अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन ए अमृतसर में स्थित है। ए रहेगा आपका राइट आंसर। 43 आपका, हमारी सांस्कृतिक धरोहर के लेखक कौन है? तो हमारी सांस्कृतिक धरोहर के जो लेखक है वो है डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा। सी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका 44, शैवाल में किसकी मात्रा अधिक होती है? क्लोरोफिल की। शैवाल में क्रोलो, क्लोरोफिल की जो मात्रा है वो डियर अधिक होती है। ए होगा आपका राइट आंसर। 45 आपका, पाकिस्तान की संसद को किस नाम से जाना जाता है? तो याद रखिएगा पाकिस्तान की संसद को नेशनल असेंबली के नाम से जाना जाता है। बी होगा आपका राइट आंसर। चलिए 46 है, दक्षिण अमेरिका में घास के मैदान को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन बी पंपास होगा आपका राइट आंसर। 47 है डियर पृथ्वी के भूपर्पटी में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? ऑप्शन सी ऑक्सीजन रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए 48 आपका, अलमाटी बांध किस नदी पर स्थित है? अलमाटी बांध डियर कौन सी नदी पर स्थित है? ऑप्शन बी कृष्णा रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए 49 आपका, हिटलर जर्मनी का चांसलर कब बना?
कब बना था? ऑप्शन डी 1933 में बना था, 1933 में बना था। डी होगा आपका राइट आंसर। चलिए आज का आपका लास्ट क्वेश्चन देखिएगा, चीन की राजधानी कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन डी बीजिंग होगा आपका राइट आंसर। तो डियर ये थे आज के आपके जीके के टॉप थर्टी क्वेश्चन जो जीके के टॉप फिफ्टी क्वेश्चन जो बार बार आपसे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो डियर अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें, हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर से जरूर प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए डियर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ और महत्वपूर्ण क्वेश्चन के साथ। तब तक डियर सभी को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम एंड टेक केयर।